गुड इवनिंग एवरीबॉडी, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल FantasyArena में। इंडिया वर्सेस श्रीलंका बहुत ही बहुत ही इंटरेस्टिंग सीरीज है। सबसे खास बात और सबसे इंपॉर्टेंट बात इस वीडियो की ये है कि ये वीडियो अगले छः मैच में काम आएगा। जी हाँ, बिल्कुल सही बात, छः मैच, तीन ओडीआई, तीन टी ट्वेंटी इसी वेन्यू पे होने वाले हैं। ये वीडियो आपको जितनी बार देखना आप देखो, लेकिन ये देख कर रट जाना चाहिए आपको एंड तक, क्योंकि बार बार ये वीडियो रिपीट नहीं होगा। ये वीडियो पड़ा रहेगा आपको सारे ओडीआईज में और सारे टी ट्वेंटीज में ये काम आने वाला है, क्योंकि सारी इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में है। अब आपको क्या करना है, वीडियो लाइक करके आगाज करना है ताकि आपको वो दुआ भी लग जाए भाई की और साथ में आपको गुड लक मिल जाए मेरी तरफ से। तो स्टार्ट करते हैं मैच का आगाज। बड़ा ही इंटरेस्टिंग मैच होने वाला है ये मेरे हिसाब से, क्योंकि सब लोग को लग रहा है कि इंडिया उतना स्ट्रॉन्ग साइड नहीं बचा। मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया साइड है और आराम से जीतना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। हाँ, एक आध मैच होंगे ऐसे जहाँ फंसेगा मैच, लेकिन मुझे नहीं लगता ज़्यादा फंसना चाहिए, जीत जाना चाहिए, दिक्कत नहीं आनी चाहिए। बाकी गलती गलत हो सकता है, क्रिकेट अनप्रेडिक्टेबल है, इसीलिए आप ये वीडियो देख रहे हो एनालिसिस देखने के लिए, ताकि कुछ कंसिस्टेंसी आ पाए। India versus SriLanka first ODI कहाँ हो रहा है? ये तीन मैच की ओडीआई सीरीज, फिर तीन मैच की टी ट्वेंटी सीरीज एक ही जगह होगी। नाम है प्रेमदासा स्टेडियम कोलंबो में, और यहाँ पे पार्टली क्लाउडी है, बारिश होने के आसार हैं, देखते हैं क्या होता है। पचास ओवर का मैच है तो मैच तो होगा, होना चाहिए मतलब। अच्छा, ट्रिविया से शुरू करते हैं। ट्रिविया क्या कहता है? ट्रिविया कहता है जब इंडिया पिछला टूर करा था श्रीलंका का, तो एक बॉलर था जिसने धुआं भर दिया था, उसका हाईएस्ट स्कोर था, उसने अपने करियर का हाईएस्ट विकेट लिया था, स्कोर नहीं, छः फॉर उनतीस। वो कौन बॉलर था, आपको ये नाम देना है। INDvsSL और हैशटैग यूज़ करना है GLT फैमिली, ये दोनों के हैशटैग यूज़ करके कमेंट सेक्शन में इसी वीडियो के नीचे अपना आंसर देना है। देखते हैं कौन बता पाएगा। ध्यान से फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये वीडियो बड़ा होगा, लेकिन हर ओडीआई और हर टी ट्वेंटी में ये वीडियो आपको वापस आके देखना है। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, स्क्वाड्स सिमिलर हैं अभी तक, कोई खास चेंजेस नहीं हुए, तो ये वीडियो और ज़्यादा आपको इंपॉर्टेंस देगा। ओडीआई यहाँ पे कोलंबो में एक सौ इकतीस हो चुके हैं। अगर आप नीचे आके देखोगे तो बैटिंग साइड ने ज़्यादा मैचेस जीते हैं। इंडिया कैसा खेला है? इंडिया यहाँ जीता है, काफ़ी मैचेस खेल चुका है। श्रीलंका भी यहाँ जीता है, तो दोनों टीम्स का अच्छा रिकॉर्ड है। श्रीलंका का थोड़ा ज़्यादा अच्छा रिकॉर्ड है, लेकिन वो टीम नहीं है अब श्रीलंका जो हुआ करती थी। कुछ मैचेस जो 2019 में यहाँ मैचेस हुए हैं उसमें भी आप देखोगे श्रीलंका ने रन बनाए दो सौ चौरानवे और बांग्लादेश को ऑल आउट कर दिया। फिर बांग्लादेश ने यहाँ खेला और फिर श्रीलंका ने वो मैच चेस कर लिया, फिर बांग्लादेश को हराया श्रीलंका ने पहले बैटिंग करते हुए 2019 में। हालांकि उनकी टीम काफ़ी अच्छी थी, काफ़ी मतलब ठीक थी, जो अभी टीम है उससे तो लाख गुना बेटर थी, और उसके बाद तीन सौ छाछठ भी बना चुके हैं। मतलब श्रीलंका कंपटीशन दे चुकी है, इवन साउथ अफ्रीका को हरा चुकी है, लेकिन तब टीम अलग थी और अब जो टीम है उसके कोई कॉमन प्लेयर्स आपको नहीं दिख रहे हैं, नहीं तो यहाँ नाम लिखे होते हैं, जिसका मतलब है कि उन उस टीमों में से कोई भी करंट टीम का पार्ट नहीं है। लेकिन इंडिया जब आई थी तो उसके प्लेयर्स कुछ हैं कॉमन, और इंडिया छः विकेट से जीती थी। उसमें मनीष पांडे, भुवनेश्वर, कुलदीप और यजुवेंद्र चहल, ये चारों कोइंसिडेंटली आपको हमारी टीम्स में भी दिखने वाले हैं सीधा सीधा, क्योंकि मनीष पांडे को जो एक हंग्रीनेस, जो प्यास है ना, वो मुझे लगता है श्रीलंका में आके बुझ सकती है अगर उनको सही पोजीशन पे मौका दिया जाता है। उसके अलावा स्पिनर्स में आप कुलदीप चहल को वापस देख सकते हो क्योंकि ये पिचेस भी उनको फेवर करती हैं, और आप उन दोनों की जोड़ी को वापस देख सकते हो और उन दोनों को विकेट लेते हुए भी वापस देख सकते हो, जो अभी तक आप सोच रहे होगे यार क्या हो गया इनको। आप देखना इस सीरीज में चहल और यादव जी के विकेट्स आपको ज़रूर देखने वाले हैं। और हार्दिक पांड्या बॉलिंग कराने लग गए, ये एक अच्छी बात है, ठीक है। पहली इनिंग्स पेसर्स यहाँ ज़्यादा करते हैं और सबसे ज़्यादा विकेट्स पहली इनिंग्स में गिरते हैं, ऐसा पेसर्स ने लिया हुआ है, ऐसा दिख रहा है। उसके बाद स्पिनर्स सेकंड इनिंग्स में ज़्यादा डोमिनेट करते हैं। और ध्यान रखने वाली बात क्या है, ये टूर्नामेंट एक ही जगह हो रहा है, पिच भी हालांकि दो या तीन होंगी, लेकिन एक चीज़ बहुत क्लियर है कि ये धीरे धीरे पिच स्पिन को और ज़्यादा फेवर करेगी क्योंकि छः छः मैच यहीं होने हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। पेसर्स ने हालांकि ज़्यादा विकेट लिए हैं लेकिन स्पिनर्स का रोल बढ़ता जाएगा। I hope आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा, एक बार चेक कर लेना और कमेंट और शेयर ज़रूर करना अपना ट्रिविया और अपना विचार, आपको क्या लगता है इंडिया श्रीलंका में आपके हिसाब से, मतलब चलो इंटरेस्टिंग बनाते हैं आपके हिसाब से, सीरीज़ के एंड में देखेंगे कि कितने लोग पहुंच पाए वहां तक, क्या सही रहा, आप लोग इवेल्युएट करना अपने हिसाब से। लेकिन कमेंट सेक्शन में आप बताओ आपके हिसाब से हाईएस्ट स्कोरर कौन होगा इस टूर्नामेंट का और हाईएस्ट विकेट टेकर कौन होगा इस टूर्नामेंट का। और थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आप इंडिया इंडियन नाम लोगे, मैं आप चाहता हूँ कि आप इंडियन टीम का हाईएस्ट स्कोरर कौन होगा ये बताना है, श्रीलंका टीम का हाईएस्ट स्कोरर कौन होगा ये भी बताना है, और ऐसे ही highest wicket taker Indian team से कौन लेगा और हाईएस्ट विकेट्स श्रीलंकन टीम से कौन लेगा। बस एक एक कमेंट करके रखना, दस पंद्रह कमेंट मत कर देना। देखते हैं कौन पहुंच पाता है। एंड में चेक करेंगे, डेज डेट्स के हिसाब से भी पता लग जाएगा आज की डेट, मतलब जब तक मैच स्टार्ट हो रहा है तब तक की डेट काउंट होगी, और उसके बाद आपको देखते हैं आप कितना सही गेस कर पाते हो। कमेंट सेक्शन भर दो। मनीष पांडे यहाँ अच्छा खेले हैं, दो मैच खेले और दोनों बार बेटर खेला है। हार्दिक पांड्या ने एक मैच खेला, उसमें विकेट्स भी लिए और थोड़े बहुत रन भी बनाए। कुलदीप ने एक मैच खेला, दो विकेट लिए। भुवनेश्वर ने एक मैच किया, पहले बॉलिंग करते हुए पांच विकेट लिए। श्रीलंका की तरफ जाएं तो दसुन सनाका ने ठीक ठाक किया है, बॉलिंग कभी कभार कराते हैं वो अपनी मीडियम पेस, लेकिन मेरे हिसाब से रेगुलरली कराना चाहिए। और जो म्यूजिकल चेयर चल रही है श्रीलंका श्रीलंकन टीम में, बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट हो रहे हैं जो कभी वेस्ट इंडीज़ के हुए थे, अगर आपको याद हो। पैसा नहीं दिया जा रहा, कॉन्ट्रैक्ट की दिक्कत, कोई कॉन्ट्रैक्ट का पैसा नहीं मांग रहा, ये सब हो रहा है। उसके बीच में इंजरी हो रही है, उसके बीच में बायो बबल ब्रेक कर रहे हैं लोग, तो पूरी टीम ही अलग हो गई। और ये दसुन सनाका वापस से कैप्टन बन गए। ये शायद जितना मैंने अभी तक पढ़ा, कुछ पिछले अठारह महीने में दसवां कैप्टन है, ऐसा कुछ चल रहा है। भाई बहुत ज़्यादा कैप्टनसी अगर आपको चाहिए आप श्रीलंका चले जाओ, मिल जाएगी, ठीक है। धनंजय डिसिल्वा यही इकलौता Player है जिसमें मुझे विश्वास है ढंग से ये, और दूसरा Player है वनिंदु हसरंगा जो हमारे फाइन थे जब ये आए थे, कोई नहीं जानता था, और इस चैनल पे आपको इनके बारे में पता चला। और हर बार हम कुछ ऐसा ढूंढ के लाते हैं, जैसे एक और Player है सी करुणा रत्ने, ये भी आपको याद होगा, चैनल पे आप सबसे पहले जानते हो। आज भी उसका परसेंटेज सिर्फ दो परसेंट है, अभी भी लोग सिर्फ बड़े नामों के साथ जा रहे हैं, स्किल्स नहीं देख रहे हैं। दुष्मंत चमीरा, इनकी स्लोअर डिलीवरी मुझे बेहद पसंद आई जो इन्होंने अभी यूज़ करी इंग्लैंड में और बहुत ज़बरदस्त बॉलिंग कराई, वहाँ से कॉन्फिडेंस बहुत बड़ा होगा। अखिला धनंजय काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड ज़रूर दिख रहा है आपको, लेकिन एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है, जब वो इस वेन्यू पे खेल रहे थे उससे पहले उनका, उसके, उस समय के बाद उनका एक्शन रीमॉडल करा गया है और उसके बाद से उनकी इफेक्टिवनेस थोड़ी कम हो गई है जब से वो एक्शन में बॉलिंग वापस से नहीं करा पा रहे हैं जो पहले था। तो काफ़ी आईसीसी ने काफ़ी तगड़ा उसको देखा था। अच्छा, फर्स्ट सेकंड बैटिंग में एक बार अविष्का फर्नांडो ने अच्छा किया। अगर इनकी टीम में कोई एक ऐसा बैट्समैन है जो थोड़ा बहुत भी अभी के लाइनअप में, क्योंकि कुशल परेरा नहीं है, एंजेलो मैथ्यूज नहीं है, बहुत सारे बड़े प्लेयर्स नहीं हैं, तो जो अभी के लाइनअप में जो थोड़ा सा एक्सपीरियंस है और जो थोड़ा सा इंटरनेशनल क्रिकेट जानता है वो है अविष्का फर्नांडो। तो किसी को श्रीलंकन बेस्ड टीम बनानी हो, अविष्का फर्नांडो उस टीम का पार्ट होने चाहिए। ये मैं फिर से बता रहा हूँ, जो भी मैं वीडियो में बोल रहा हूँ ये सिर्फ कल के मैच के लिए नहीं है, ये पूरी सीरीज़ में आपको लागू होगा। तो आप देखोगे कि आपकी कंसिस्टेंसी क्या है। और अगर आप खेल रहे हो, सिर्फ पहला मैच मत खेलना, एटलीस्ट दो तीन मैच तो कम से कम खेलना, तभी आपकी कंसिस्टेंसी भी दिखेगी। और मैं आपसे बोलूँगा अगर आप छः भी खेल लो तो बेटर है, लेकिन ज़्यादा इन्वेस्ट मत करना, इंटरनेशनल मैच है। फिलहाल हाँ, आपको कोई मैच बढ़िया, कुछ चीज़ बढ़िया समझ में आ जाए तो ज़रूर कर सकते हो अपने हिसाब से। लहिरू कुमारा सेकंड बॉलिंग में कंसिस्टेंट विकेट लिए हैं। उसके अलावा कसुन रजिता जो इंजरी के बाद आए उन्होंने भी विकेट लिए हैं, और उदाना ने पहली बॉलिंग में और संदाकन ने सेकंड बॉलिंग में एक इनिंग में विकेट लिया। तो शॉर्ट लिस्ट पे आते हैं। मेरे हिसाब से इसरू उदाना ओडीआईज में डिसेंट रहते हैं क्योंकि बैटिंग आ जाती है, श्रीलंका ऑल आउट होती है ऑलमोस्ट हर बार, तो बैटिंग भी आ जाती है और बॉलिंग फर्स्ट में तो एंड डेथ ओवर में अपनी स्लोअर डिलीवरी डालने को मिलती है। साथ में रजिता और लाहिरू कुमारा में से रजिता बहुत अच्छे बॉलर थे जब तक इंजरी नहीं हुई थी, अब देखते हैं इंजरी के बाद कैसे आते हैं। तो अगर आप इन तीनों से बोलोगे तो मैं पहला उदाना को खासकर प्रेफर करूँगा जब वो बॉलिंग पहले कर रहे हैं, और इवन बैटिंग पहले में भी आप ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अकेला धनंजय रिकॉर्ड अच्छा है जैसे मैंने बताया, लेकिन एक्शन का इशू हुआ था तो अब उतने विकेट्स तो नहीं मिले। अविष्का फर्नांडो का मैंने आपको एक चीज़ बता दिया है कि ये कंसिस्टेंट रहे और थोड़े से एक्सपीरियंस भी हैं श्रीलंकन लाइनअप से। मस्ट पिक मेरे हिसाब से धनंजय डिसिल्वा, uh, मेरे को ये बहुत अच्छा प्लेयर लगता है। वनिंदु हसरंगा बहुत अच्छा लगता है। ये दोनों में हर टीम का पार्ट होंगे, बहुत क्लियर कट है। अगर चार श्रीलंकन ले रहे हो तो ये दो तो रहने चाहिए। उसके बाद दुष्मंत चमीरा, स्लो डिलीवरी बहुत पसंद आई है। शनाका काफ़ी लोग लेके जा रहे हैं सतहत्तर परसेंट, लेकिन बॉलिंग करेंगे कि नहीं पता नहीं, तो आपको ये देखना है कि आप किसको लेना है। यहाँ पे एक नाम ऐड कर सकता हूँ जिसका रिकॉर्ड नहीं है, वो है आ, सी करुणारत्ने, जिनको हमने बहुत पहले आइडेंटिफाई किया था, जो बॉलिंग बैटिंग दोनों कर सकते हैं। तो अगर पहले बॉलिंग आती है, सी करुणारत्ने एक ऐसे प्लेयर हैं जो आप रख सकते हो, क्योंकि बॉलिंग शायद वो आखिरी के दस बारह ओवर्स में बॉलिंग उनको भी मिलेगी, ठीक है। तो अगर आपको ऑलराउंडर्स ही रखने, जो आप देखोगे मेरी टीम जब आप देखोगे तो मैंने एक चीज़ ध्यान रखी है कि वो ऐसा प्लेयर हूँ जो बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सके, तो मुझे ज़्यादा टॉप ऑर्डर के लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इनके टॉप ऑर्डर बहुत ख़राब खेल रहा था। इसका मतलब ये नहीं कि वही वापस करे, लेकिन कुछ प्लेयर्स हैं जो उसमें अच्छे ज़रूर हैं लेकिन लिस्ट ए में अच्छा कर रहे हैं, मतलब डोमेस्टिक में अच्छा कर रहे हैं, इंटरनेशनल में अभी तक वो नहीं कर पाए। तो बेसिकली हम हिस्टोरिकल चीज़ों पे जाएंगे और स्मॉल लीग में हम कोशिश करेंगे इंडियन डोमिनेटेड टीम बनाएं, लेकिन ग्रैंड लीग्स में आपको ऑप्शंस मैं ज़रूर सजेस्ट करूंगा। I hope आप देखोगे और इन्जॉय करोगे पूरा वीडियो देखना। मनीष पांडे मेरे हिसाब से उसको पॉइंट प्रूफ करना है और मुझे नहीं लगता कि वो इतने दिन तक इग्नोर किए जा सकते हैं। वो काफ़ी कंसिस्टेंट रहे हैं और Practise Match में भी धुआं भर के आ रहे हैं। हार्दिक पांड्या बॉलिंग कराने लग गए हैं, पहली बॉलिंग में एकदम से ज़रूरी वाले मस्ट पिक हैं। कुलदीप यादव, मैंने फिर से कहा, ये जैसे जैसे पिच पुरानी होती जाएगी स्पिनर्स का रोल बढ़ता जाएगा। कुलदीप यादव, चहल दोनों इंपॉर्टेंट रहेंगे। और पृथ्वी शॉ का रिडेम्पशन टाइम आ रहा है, ज़रूर उन्होंने पहले बहुत सारे जो ड्रग वाला इशू हुआ उसकी वजह से बैन हुआ और बहुत सारी चीज़ें हुई, वेट पुट ऑन किया, उसके बाद वेट रिड्यूस करा और रिडेम्पशन टाइम आ गया उनका। विजय हज़ारे में जो उन्होंने कमाल की इनिंग्स खेली थी वो अब यहाँ दिखाने का बारी है। और क्या हुआ Practise Match में वो भी आपको बताने वाले हैं, तो सुनते जाओ, बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। लेकिन क्योंकि आपने देखा ओडीआईज में इतने सारे रिकॉर्ड्स नहीं है, तो एक बार टी ट्वेंटी की तरफ भी दे, देख लेते हैं। और इसीलिए ये वीडियो आपको टी ट्वेंटी में भी काम आएगा, क्योंकि हम टी ट्वेंटी की भी बात कर रहे हैं अभी। अब टी ट्वेंटी में उदाना, संदाकन, धनंजय डिसिल्वा और शनाका ने दस ही बनाए, लेकिन ये कुछ परफॉर्मेंस थे जो लास्ट हुआ था। लेकिन ओवरऑल देखोगे तो बैटिंग अभी भी वीक ही है और सबसे अच्छे और सबसे हाईएस्ट स्कोरर धनंजय डिसिल्वा हैं करंट स्क्वाड से। उसके बाद शनाका और उदाना का पंद्रह और सत्रह और भनुका राजपक्षा उनका थोड़ा सा बेटर है, और यही मुझे अगले थोड़े से बेटर बैट्समैन लगते हैं इस साइड से। एवरेज है बाईस, ये टी ट्वेंटी का एवरेज है, ठीक है, सब टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड्स हैं। बॉलिंग में अगर आप देखोगे तो ये जो आपको गोले दिख रहे हैं स्ट्राइक रेट बताते हैं, और अगर आप मैं स्ट्राइक रेट कंपेयर करूं तो सबसे अच्छा दिखता है वनिंदु हसरंगा का, हालांकि इनिंग्स कम है, ठीक है। उसके बाद अगर आप कंपेयर करने चलो तो आपको दिखेगा कि कसुन रजिता जो इंजरी से पहले बहुत अच्छा मतलब मेन बॉलर हुआ करते थे वो, और नहीं तो फिर आप इसरू उदाना। तो बेसिकली वहीं पे आ गए हम, जो हमारे बॉलर्स थे जो बैटिंग कर लेते हैं। तो अगर आप देखो इसरू उदाना का यहाँ पे एवरेज सत्रह है और बॉलिंग भी है, तो एक यहाँ से आ गए हसरंगा आ गए, धनंजय डिसिल्वा भी बॉलिंग में है तो बैटिंग में भी हैं। और चौथा प्लेयर आप या तो फिर रजिता की तरफ देखो या चमीरा की तरफ, या आपकी चॉइस है, या फिर सी करुणारत्ने। बहुत क्लियर कट I guess आपको समझ आ गया होगा कि क्या करना है। इंडिया की तरफ आते हैं, टी ट्वेंटी में यहाँ काफ़ी खेला हुआ है मनीष पांडे 92, देखो फिर से मनीष पांडे का नाम। शिखर धवन 39 डिसेंट किया हुआ है यहाँ पे, हालांकि ओडीआई में इतना नहीं खेला, टी ट्वेंटी में काफ़ी खेला। बॉलिंग से चहल और यादव, यादव ने एक ही मैच में दो विकेट लिए, चहल ने हालांकि स्ट्राइक रेट तेरह, छब्बीसवें हाईएस्ट विकेट टेकर हैं इस वेन्यू पे, और स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा है, बताता है कि ऑलमोस्ट दो विकेट टी ट्वेंटी में ले लेते थे, तो ओडीआई भी इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है।
तो फिर से वही जो मैंने बताया, ये शॉर्टलिस्ट है और यही मैंने ऊपर भी बताई। और यहाँ से इंडिया की शॉर्टलिस्ट जो वेन्यू से आ रही है वो चार प्लेयर्स आ रहे हैं, शिखर धवन, मनीष पांडे, युजवेंद्र चहल, हार्दिक पांड्या और कुलदीप यादव का भी नाम आप रख सकते हो। I hope आपको वेन्यू समझ आ गया होगा अच्छे से। अब वेन्यू में पूरे छः मैच में आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगा, लेकिन हेड टू हेड में आते हैं और देखते हैं क्या हो रहा है। तो इंडियन डोमिनेट कर रहा है इंडियन टीम काफ़ी ज़्यादा, आखिरी पाँच मैच में चार जीते हैं और ओवरऑल भी आगे है इस वेन्यू पे। हालांकि दोनों चीज़ें बराबर हैं, फिफ्टीन ऑल दोनों के हैं, तो वेन्यू पे अभी तक ज़्यादा डोमिनेशन नहीं कर पाई है। अब आखिरी के कुछ हेड टू हेड देखते हैं। 2019 की जुलाई में मैच हुआ, इंडिया जीता सात विकेट से चेस करते हुए। परफॉर्मेंस उन्हीं प्लेयर्स का आया जिनका हम नाम ले चुके हैं। अविष्का फर्नांडो थोड़े बहुत परफॉर्म कर रहे हैं, धनंजय डिसिल्वा, इसुरु उदाना, कसुन रजिता, हार्दिक पांड्या, भुवनेश्वर और कुलदीप, ज़्यादा कुछ अलग नहीं है। फिर आए, फिर इंडिया चेस करा और फिर जीता, फिर शिखर धवन का हंड्रेड। खासकर मैं एक चीज़ बोलूँगा, शिखर धवन को मैंने चेस करते हुए बहुत अच्छे से देखा है और चेस ज़बरदस्त करते हैं। मैं ये नहीं बोलूँगा किसी भी इनिंग में आप ड्रॉप करो, इन चेस वो ज़बरदस्त करते हैं, चेसिंग में तो वो एकदम स्मृति मंधाना बन जाते हैं, बहुत अच्छा बाबर आजम बन जाते हैं, कह लो विराट कोहली बन जाते हैं, बहुत अच्छा कर रहे हैं आजकल चेस, लेकिन टीम में रखने के लिए ज़रूरी है। हालांकि Practise Match में जीरो पे आउट हुए थे, ये ध्यान रखना। अभी आएगा Practise Match का डेटा भी, टेंशन मत लो। कुलदीप यादव तीन विकेट, युजवेंद्र चहल तीन, हार्दिक पांड्या दो, ऑलमोस्ट वही नाम। फिर से आए, फिर से इंडिया जीता, 392 बनाए, फिर से शिखर धवन का स्कोर, फिर से युजवेंद्र चहल का विकेट, भुवनेश्वर हार्दिक, फिर नीचे आए, फिर देखो ध्यान रखना इंडियन टीम में काफ़ी अनकैप्ड प्लेयर हैं, तो काफ़ी सारे रिकॉर्ड आपको यहाँ नहीं दिखेंगे क्योंकि नए नए प्लेयर्स हैं, लेकिन जो खेल चुके हैं उनमें से भी कौन परफॉर्म कर रहा है उसमें भी आप देखोगे तो ऑलमोस्ट सिमिलर नाम है सारे। उससे पहले मनीष पांडे का छत्तीस स्कोर और ये तो ऊपर भी देख चुके हैं। तो ओवरऑल अगर आप हेड टू हेड देखो तो शिखर धवन आपको सत्तर के एवरेज में दिखेंगे, ज़बरदस्त है। बॉलिंग में भुवनेश्वर स्ट्राइक रेट फोर्टी, मतलब एक विकेट निकाल लेते हैं ऑलमोस्टली, और युजवेंद्र चहल बेटर स्ट्राइक रेट पे हैं भुवनेश्वर के, और सामने से अखिला धनंजय जिन्होंने थर्टी थ्री का स्ट्राइक रेट रखा है, हालांकि ये एक्शन चेंज होने से पहले की बात है। अब टॉस बेस्ड एनालिसिस में शिखर धवन आपको पहली इनिंग में भी दो फेलियर और दो फिफ्टी और एक, एक फिफ्टी और एक हंड्रेड, सेकंड बैटिंग में सिर्फ एक फेलियर, दो हंड्रेड और एक फिफ्टी, तो सेकंड बैटिंग बेटर रही है फर्स्ट से, लेकिन दोनों में ही अच्छा खेला, ये आपको दिख रहा है। उसके अलावा मनीष पांडे दो इनिंग्स थर्टी सिक्स और फिफ्टी और एक फेलियर। हार्दिक पांड्या कंसिस्टेंटली विकेट मिले, एक में एक, एक इनिंग है जिसमें विकेट नहीं है, अदरवाइज हर इनिंग में विकेट है, एकदम मस्त पिक बन जाते हैं अगर ये बॉलिंग कराते हैं। युजवेंद्र चहल एक इनिंग छोड़ के इनको भी हर इनिंग में विकेट है। कुलदीप यादव को तो कोई भी इनिंग ऐसी नहीं है जहां विकेट ना मिला, हर इनिंग में विकेट मिला है, तो स्पिनर्स धावा बोल सकते हैं। भुवनेश्वर ने भी ऑलमोस्ट हर इनिंग में विकेट लिया है, एक एक सेकंड बॉलिंग करते हुए और फर्स्ट बॉलिंग करते हुए एक फिफ्टी मार चुके हैं हालांकि, लेकिन दो जीरो विकेट्स भी हैं। बाकी सारे नए प्लेयर्स हैं तो रिकॉर्ड्स नहीं मिलेंगे। और हेड टू हेड में श्रीलंका की तरफ से चमीरा सेकंड बॉलिंग में विकेट नहीं मिला और हसरंगा को भी एक ही विकेट मिला। अखिला धनंजय को हालांकि काफ़ी विकेट्स मिले, लेकिन सिनेरियो आपको ऑलरेडी पता है, ज़्यादा कुछ है नहीं यहाँ पे इनके लिए देखने में। अब आते हैं Practise Match पे, क्योंकि Practise Match आपको ये बताएंगे कि करंट फॉर्म कैसा चल रहा है, जिसमें से काफ़ी कुछ क्लियर है कि कुछ प्लेयर्स नहीं खेलेंगे, जैसे मे बी स्टार्ट में पदिकल और गायकवाड़ को ना खिलाया जाए, लेकिन आगे खिलाया जाएगा। लेकिन फिलहाल जो कंसिस्टेंट प्लेयर हैं उसमें सूर्य कुमार यादव दो इनिंग्स खेली, एक थर्टी फाइव एक fifty, Hardik Pandya seventy nine highest scorer थे इस मैच के और दो विकेट भी लिए, तो ये दोनों तो आप क्या कंफर्म दिख रहे हैं टीम में। मनीष पांडे, जैसे मैंने ऊपर कहा, देखो वेन्यू में भी आया, टी ट्वेंटी में भी आया, अब हेड, अब Practise Match का भी रिकॉर्ड देखो, दोनों इनिंग्स में फिफ्टी। भूखे लग रहे हैं और भूख प्यास सब मिटाने वाले हैं ऐसा लग रहा है, अगर इनकी बारी आती है सही पोजीशन पे। तो ये तीन प्लेयर्स दिखे। लेफ्ट हैंडर्स सारे जीरो पे आउट हुए, नीतीश राणा, ईशान किशन और शिखर धवन और पृथ्वी शॉ, ये जो विजय हजारे वाला फॉर्म है वो यहाँ पे भी लेके आ गए। तो ये चार प्लेयर्स बहुत अलग दिखे। बॉलिंग से वही जैसे मैंने कहा, कुलदीप यादव को अब इस इनिंग इस जगह अब जीरो विकेट लेते हुए मैं नहीं देख रहा। चहल के दो विकेट, यादव के तीन, नवदीप सैनी के दो और एक, और बाकी सबके एक एक, और भुवनेश्वर का एक मैच में दो विकेट। संजू सैमसन का नाम आपको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन कीपिंग में क्योंकि सब लोग वही लेंगे तो जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन वो उस समय फिट नहीं थे, मनीष पांडे ने कीपिंग करी थी, अब आ गए हैं और बहुत अच्छा खेला, जो उनकी क्लिप देखी है मैंने, काफ़ी ज़बरदस्त हिटिंग करी है उन्होंने, तो ऑब्वियस चॉइस है मेरे लिए संजू सैमसन, ठीक है। तो जो सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट Player दिखे Manish Pandey, differential pick for the whole series है मेरे लिए, क्योंकि कम लोग लेंगे, और सूर्य कुमार यादव सब लोग लेंगे, तो ये सेफ पिक है, ठीक है। ये दो ऐसे प्लेयर्स हैं जो कंसिस्टेंटली कुछ ना कुछ कर देंगे आपको पूरी सीरीज में। अगर ये जैसे आप मनीष पांडे को सातवें नंबर पे खिलाओगे तो कोई काम का नहीं, लेकिन अगर वही आप चौथे नंबर पे खिला रहे हो तो आपको हेल्प कर सकता है, क्योंकि सूर्य कुमार यादव तीसरे पे होंगे। तो देखते हैं क्या करा जाता है, क्या चेंजेस करे जाते हैं फिलहाल। उसके बाद पृथ्वी शॉ, ये हिट और मिस कैटेगरी में आते हैं, लेकिन मुझे लगता है इस सीरीज में बड़ा स्कोर आपको इनकी तरफ से भी एक दो तो दिखने चाहिए। तो ये जो तीन प्लेयर्स हैं, हार्दिक पांड्या चौथे, और उसके बाद आप सैमसन को लोगे तो पांचवें, और बॉलर्स में चहल और गायकवाड़, चहल और यादव। और आपने अगर एक नाम नोटिस किया हो यहाँ पे परफॉर्मेंस में, वो है ऋतुराज गायकवाड़। दो इनिंग्स खेली, दोनों में बहुत अच्छा खेला, थर्टी और सेवेंटी फाइव, जो बताता है कि जब भी इनको मौका मिलेगा आपको इन पे और ध्यान देना है जो अभी तक नाम लिए उनमें से। और इनको तभी मौका मिलेगा जब कोई ओपनर जैसे पृथ्वी शॉ या फिर शिखर को रेस्ट करा दिया, भुवनेश्वर से कैप्टनसी करा लिया, ऐसा कुछ करेंगे टीम में खिलवाड़, तभी गायकवाड़ को मौका दिया जाएगा या टी ट्वेंटी में। श्रीलंका का डिफरेंशियल पिक एक अविष्का है, एक करुणा रत्ने है, बाकी धनंजय जो कॉमन पिक है वो तो आपको पता ही है, जो हम ले रहे हैं वो हम दिखाएंगे। इंडिया का स्क्वाड आपको ऑलमोस्ट पता है, ये आ गया हम स्क्वाड एनालिसिस में, जहां हम डिटेल में बात करते हैं हर एक Player की लास्ट टेन मैचेस की, ठीक है, ताकि ये पूरे टूर्नामेंट आपको हेल्प कर सके और आपकी दिक्कत ना रहे। कोई भी नया Player आए, अब यहाँ आओ देखो वो क्या करता है। जैसे R H B right hand batsman है, R M medium pace bowler है, डब्ल्यू के विकेट कीपर है। अब अगर आपको नहीं पता कुणाल पांड्या क्या करते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, कुणाल यजुवेंद्र चहल लेग ब्रेक है, राइट हैंड बैट्समैन है। और आखिरी दस मैच, कोई भी मैच हो, टी ट्वेंटी टेस्ट या वनडे, उसका रिकॉर्ड यहाँ लिखा है, ठीक है। तो अब यहाँ से आप अगर देखोगे तो यहाँ आपको सब दिख जाएगा आखिरी दस मैच में कौन कैसे आ रहा है परफॉर्म करते हुए, जैसे वरुण चक्रवर्ती कैसे करके आ रहे हैं, कोई भी कैसा भी करके आ रहा है। तो इंडिया के तो चलो आपको एक बार के लिए पता भी है, ठीक है, लेकिन श्रीलंका के आपको शायद ना पता हो, तो एक बार उनके थ्रू चलते हैं और आपको Player वाइज आपको मैं कुछ बताना चाहूँगा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। अविष्का फर्नांडो, इंजरी थोड़ी थी, उससे पहले ये अच्छा खेल रहे थे, उसके बाद पाँच छः इनिंग्स कुछ खास नहीं गई। मैं इन पे बहुत ज़्यादा फोकस इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि ये हिट और मिस कैटेगरी में आते हैं मेरे लिए, और ये रन बना भी गए तो इंडियन के प्लेयर्स जो हम लेंगे वो कॉम्पनसेट कर सकते हैं स्मॉल लीग में, लेकिन एक आध टीम में ज़रूर छोड़ देना कैप्टन वाइस कैप्टन बना के, क्योंकि ये बड़ी इनिंग्स भी खेल चुके हैं, ये भूलना मत। ये 132 भी अच्छी इनिंग्स थी और अच्छी टीम के अगेंस्ट में थी। इनकी टीम का जो सबसे बड़ा क्यूरियस केस है, मतलब सबसे बड़ा आप बोलोगे कि भाई जो मतलब वो कहते हैं ना कि इस प्लेयर को आपको समझने में दिक्कत हो रही है, क्योंकि मिस्टीरियस केस क्यों है पथम निसांका का। ये लिस्टे में श्रीलंका के लिए हिस्ट्री में चौंसठ का एवरेज किसी का नहीं है, इनका है, लेकिन जब वहां से यहाँ आए तो यहाँ रन ही नहीं बना पा रहे हैं। तो अब ये चीज़ समझ से परे है। पिछले दस इनिंग्स आप देखोगे, नौ देखोगे तो तीस के ऊपर ही नहीं गए, और ये टेक्निकली सबसे अच्छे प्लेयर हैं, जितना मैंने इनको देखा है टेक्निकली सबसे साउंड प्लेयर हैं। आज नहीं तो कल ये परफॉर्म करेंगे, लेकिन अभी तक ये नहीं कर पाए। आपको प्लेयर्स के बारे में बता रहा हूँ, इसको लेने की रिकमेंडेशन नहीं है, ये सिर्फ आपको प्लेयर की नॉलेज होनी चाहिए ताकि अगले छः मैच आप इस प्लेयर का जैसे ही नाम आए आपके दिमाग में घंटी बजनी चाहिए, ये प्लेयर कौन है, रिकॉर्ड्स आपको दिमाग में बस जाने चाहिए। और मेरी ये दरख्वास्त ज़रूर है कि ग्रैंड लीग्स में आपको ज़रूर ट्राई करना, और छः में हर मैच में आपको एटलीस्ट ग्रैंड लीग ज़रूर ट्राई करनी, भले छोटी वाली कर लो जो सबसे छोटी अमाउंट की हो, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन है उसको यूज़ ज़रूर करना। बहुत मेहनत लगती है सब करने में, और आपका वो लाइक कमेंट और शेयर बहुत हेल्प करता है, तो बस वो कर देना। दुआ तो लेके जाओगे, और साथ में गुड लक भी हमारी तरफ से, हमारी टीम की तरफ से, FantasyArena की। अशन भंडारा, इन्होंने इकलौते ऐसे प्लेयर थे जब टीम डूब रही थी तो यही परफॉर्म कर रहे थे, और ये इनके आखिरी के कुछ मैच के रिकॉर्ड बता रहे हैं जो नॉट आउट्स हैं, मोस्टली तभी थे जब पूरी टीम परफॉर्म नहीं कर पा रही थी। मुझे लगता है भनुका राजपक्षा को खिलाया जाएगा, इनकी हिटिंग अच्छी है इस वजह से। तो अगर सेफ पिक में जाओगे तो अविष्का, अगर रिस्की पिक में जाना है तो इन दोनों में से किसी को, मैं अगर आप मुझसे पूछोगे शायद मैं राजपक्षा को लूँ, क्योंकि मुझे लगते हैं वो थोड़े से अच्छे, आ, उनकी टाइमिंग अच्छी लगी जितना मैंने उन, उस तरफ देखा है। दसुन सनाका हर कोई लेके जा रहा है, मुझे बस ये देखना है ये बॉलिंग कितनी कराते हैं। अगर ये बॉलिंग भी कराते हैं मेरे लिए इंपॉर्टेंट है, बैटिंग ये अच्छी करते हैं नो डाउट, तो अगर आपको एक बैट्समैन चाहिए आप इनको ले सकते हो। मुझे तब खासकर इम्पैक्ट करता है प्लेयर जब ये बॉलिंग बैटिंग दोनों कर सकता है। दसुन सनाका बॉलिंग कर सकते हैं, मीडियम पेस बॉलिंग है, कप्तान बने, रिस्पॉन्सिबिलिटी आई, देखते हैं क्या कर सकते हैं, लेकिन एक ये सेफ पिक में एक ये आराम से आते हैं विदाउट एनी डाउट। उसके बाद धनंजय डिसिल्वा की बात मैं नहीं करूंगा क्योंकि आपको पता है मैं रखूंगा इनको टीम में। जब ये नहीं खेल रहे थे तब भी मैंने आपको इंग्लैंड में बोला था जिस दिन आए टीम में रख लेना शांति से बिना पूछे। अब विनोद भनुका ये कीपिंग करेंगे और कोई ज़्यादा ऑप्शन है नहीं। हसरंगा ये भी मेरे पिक रहे हैं, आपको ऑलरेडी पता है। श्रुदाना का कहानी मैंने बता दिया, चमीरा का बता दिया, सारे चीज़ सारे प्लेयर्स ऑलमोस्ट पता है। बॉलर्स की तरफ चलें तो अखिला धनंजय देखो पिछले कुछ मैचेस में क्या हाल है, तीन मैच में एक भी विकेट नहीं है, उससे पहले कुछ विकेट्स थे। असिता फर्नांडो इनका भी कुछ खास कंसिस्टेंसी नहीं है, और जो बेंच पे बैठेंगे उनमें लहिरू उदारा ये विकेट कीपिंग भी कर सकते हैं, एक आध मैच में परफॉर्म करा है, उसके अलावा पच्चीस के ऊपर स्कोर नहीं है। Shiran Fernando right arm medium pacer, ठीक ठाक सी बॉलिंग है, एक आध मैच पर परफॉर्मेंस है, ठीक ठाक से हैं। चरित असलंगा इनका भी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, बीच में बड़ी बड़ी इनिंग्स दो ज़रूर हैं लेकिन उसके सराउंडिंग में कुछ खास नहीं परफॉर्मेंस है। चमिका करुणारत्ने मुझे लगता है इनको खेलना चाहिए और ये हमारी टीम में जगह पा सकते हैं। वजह आपको मैंने बताया, बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी करी है इंग्लैंड में जहां खिलाया गया था। ईशान जयरत्ने इकलौते ऐसे बॉलर दिखे मुझे जो सिर्फ एक ज़ीरो विकेट लेके बैठे हैं, जो मतलब हर मैच में बॉलिंग करा के सिर्फ एक ज़ीरो विकेट है। तो इन्होंने ऑलराउंडर तो हैं, डिसेंट लग रहे हैं यहाँ से, रन भी बना रखे हैं सौ, लेकिन रन से ज़्यादा इनका विकेट्स का कॉलम जो है वो काफ़ी इंप्रेसिव है। तो इनकी तरफ एक बार देखना अगर ग्रैंड लीग्स में ट्राई करना चाहो। प्रवीण जय विक्रमा, ये ये राइट आर्म फास्ट बॉलर थे ईशांत, तो ये हैं लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, और इनके विकेट बड़े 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 हैं भाई, ये शायद टेस्ट मैच के विकेट्स हैं, लेकिन हाँ जीरो जीरो भी परफॉर्मेंस है। इंडिया के लिए स्पिनर्स मुझे नहीं लगता ज़्यादा दिक्कत होनी चाहिए। रमेश मेंडिस ये टेस्ट मैच खेलते हैं श्रीलंका के लिए, तो ठीक ठाक से प्लेयर हैं, बिट्स एंड पीसेस जिसको बोलते हैं वैसे, लेकिन इंडिया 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 वाले काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं इनके कंपैरिजन में। लहिरू कुमारा ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस है। धनंजय लक्षण ये एक प्लेयर है जिनको इंग्लैंड में फाइंड बोला गया था, क्योंकि ये थोड़ी बहुत अपनी लेफ्ट आर्म बैटिंग करते, लेफ्ट हैंड बैटिंग करते हैं और right arm medium pace bowling करते हैं, तो दोनों से थोड़ा बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन दिया था। बनुका राजपक्षे हालांकि आखिरी के दस मैच का कुछ परफॉर्मेंस नहीं है, तो इसलिए मेरी स्मॉल लीग में अभी जगह नहीं पा पा रहे, लेकिन ये खेलेंगे तो शायद इनका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। लक्षण संदाकन लेफ्ट आर्म चाइनामैन और कसुन रजिता जो इंजरी के बाद वापस आ रहे हैं। तो I hope आपने हर प्लेयर का देख लिया होगा, समझ में आ गया होगा कौन सा प्लेयर कब है और कैसा खेल के आ रहा है। ये सारी चीज़ें आपको आखिरी मैच तक काम आएंगी, ध्यान रखना। तो चलो मैं आपको अपनी टीम पे लेके आया हूँ। देखो टीम्स में आपको सिनेरियो देखना होगा। टॉस में इंडिया फर्स्ट बैटिंग करेगा, मेरे पास इंडिया के पांच प्लेयर्स होंगे बहुत क्लियरली। मुझे नहीं लगता मैं इनके अलावा कुछ और हिलूंगा भी, और इवन छठा प्लेयर भी बैटिंग ही करेगा मेरी तरफ से। तो आप देख रहे हो यहाँ बॉलर्स कम हैं और बॉलर में भी यही दो बॉलर्स लिए हैं, चहल और हार्दिक पांड्या। तो यहाँ पे मैं मात ज़रूर खा सकता हूँ, लेकिन मुझे उम्मीद है इंडिया बड़ा स्कोर करेगा जिस हिसाब से उन्होंने प्रैक्टिस मैच खेला है, तो इसलिए मैं कोई बैटिंग से कोई प्लेयर को मिस नहीं कर रहा। अब अगर आपको एक रिस्क लेना है तो जैसे मनीष पांडे का बैटिंग पाँचवा या छठा पे हो, तो आप किसी एक प्लेयर को हटा के या सैमसन या मनीष पांडे की जगह पे आप बॉलर एक इन ले सकते हो, ये आपके ऊपर रिस्क है। लेकिन अगर आप ध्यान से देखो मैंने श्रीलंका के कौन से प्लेयर लिए हैं, बैटिंग बॉलिंग धनंजय डिसिल्वा कर सकते हैं, वनिंदु हसरंगा भी कर सकते हैं, इसुरु उदाना भी कर सकते हैं, और चमिका करुणारत्ने सिर्फ दो परसेंट लोगों ने लिया है, ठीक है। तो ये ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको कोई ले नहीं रहा है, और ये हमारी टीम में मनीष पांडे को भी किसी ने नहीं ले रखा, बहुत कम लोगों ने ले रखा है, जिस वजह से मैं आपको ऐसा कुछ अलग सजेस्ट कर रहा हूँ। शिखर धवन चेस करते हुए कैप्टन होंगे, बैटिंग फर्स्ट करते वक्त हम देखेंगे पृथ्वी शॉ भी एक अच्छे चॉइस है, इवन सूर्य कुमार यादव भी बुरे नहीं है। वाइस कैप्टन अभी के लिए धनंजय डिसिल्वा है, मे बी कोई बॉलर भी रख सकते हैं, स्पिन बॉलर खासकर चहल कुलदीप अगर हम एक बॉलर इंक्लूड करते हैं। फिलहाल बैटिंग फर्स्ट में हम पांच बैट्समैन के साथ जाना चाहेंगे, जिसमें से एक ऑलराउंडर हो जाएंगे हार्दिक पांड्या, तो चार बैट्समैन। तो अभी मैंने पांच ले रखे हैं, मे बी एक कम करके एक बॉलर इंक्लूड कर लूँ, ऐसा कुछ होएगा डिपेंडिंग ऑन क्या टीम खिलाते हैं। पता चला कोई सरप्राइज दे दिया, ऋतुराज गायकवाड़ को खिला दिया है, किसी और को खिला दिया तो अलग बात है, फिलहाल तो ऐसा ही दिख रहा है मुझे। अब आते हैं दूसरी टीम पे, जो एक बॉलिंग फर्स्ट में आप कंसिडर कर सकते हो कि भाई मैं ये टीम लेके जा सकता हूँ, इसमें एक बॉलर एक्स्ट्रा लेके। तो चहल, अब कुलदीप खेलेंगे तो कुलदीप और भुवनेश्वर और हार्दिक पांड्या, तो ये चार प्लेयर्स हो जाएंगे। और फिर तीन बैट्समैन ले सकते हो किसी को भी। तो अभी के लिए मैंने चार बैट्समैन लिए हैं, कोई एक कम कर सकते हो। सामने से फिर से वो तीन प्लेयर्स तो हैं ही। अभी अविष्का फर्नांडो आपको दिखाने के लिए कि ये भी एक ऑप्शन है, दसुन शनाका भी यहाँ पे एक ऑप्शन है, या फिर आप, क्योंकि चमिका करुणारत्ने को ज़्यादा लोग ले नहीं रहे, दो परसेंट लोगों ने लिया है, क्या पता ना खिलाया जाए, तो इस वजह से भी एक Backup दिखाया कि आप यहाँ से ले सकते हो या धनुष दसुन शनाका को ले सकते हो, ठीक है। अच्छा, जनता की टीम दिखाने से पहले टेलीग्राम FantasyArena, बहुत सारे फेक चैनल्स बन रहे हैं, मेरे पास मेल आ रहे हैं लोगों के, देखा है मैंने, आ, लेकिन आपको बस गाइड कर रहा हूँ मैं जितना कर सकता हूँ, खासकर अब I P Os को लेके, जहाँ हम काफ़ी टाइम से एक्टिव हैं, आपके सामने रख रहे हैं। जोमेटो की लिस्टिंग की बात करी, क्लीन साइंस जी आर के लिए अब मैंने हार्ड <laughs> इतना बोला आपको कि ज़रूर ट्राई करना अप्लाई करने की, और जिसको लगे मैंने स्क्रीनशॉट शेयर करे, भाई बहुत लकी लोग हो आप लोग यार, आ, हमें तो नहीं मिला, लेकिन ये जिन लोग का लगा है ये I P O धमाका कर दिया। फिर से बोलूँगा, मौका मत छोड़ना, ये जितनी जल्दी ज़िंदगी में ये सीख लोगे ना इन्वेस्टमेंट करना, बाद में thanks बोलोगे जिसने भी सिखाया होगा। जैसे मैं जब सीखा तो मैं सोचता था कि काश मैं पाँच साल पहले कोई ये बता देता कि ऐसा भी चीज़ होता है स्टॉक मार्केट। ये तो मैं सिर्फ I P O की बात कर रहा हूँ, मैं आगे चल के और भी डिटेल में बात करूँगा, अगर आप इंटरेस्टेड हो बताना। लेकिन अगर आप ज़ीरोधा, जो सबसे, मैं बहुत सारे प्लेटफॉर्म यूज़ करता हूँ, लेकिन सबसे बेस्ट अभी इंडिया का यही है, तो उसका रेफरल लिंक शेयर करा है, अगर आप ज्वाइन करना चाहो कर सकते हो। लेकिन भाई जिसकी लॉटरी लगने वाली है ना मंडे को, पार्टी चाहिए, मुझे नहीं पता, कमेंट सेक्शन में भी बताना अगर आपका <laughs> I P O लगा है तो भाई मज़ेदार है जो मंडे लिस्टिंग होगी, देखना कितनी मज़ेदार होगी। जोमेटो की स्ट्रैटेजी देख ली, तत्वा चिंतन की स्ट्रैटेजी ज़रूर पोस्ट करूँगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, वो भी देखना। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में, पहले कमेंट पे ही आ जाना, नहीं तो ओरिजिनल चैनल पे नहीं पहुंचोगे, कोई और फेक पे पहुंच जाओगे। अच्छा, ये टीम है जनता के हिसाब से। अब जनता ने इस टीम में शनाका, फर्नांडो, धनंजय डिसिल्वा, चमीरा और हसरंगा को ले रखा है। अब आप नोटिस करोगे मैंने चमीरा यहाँ नहीं लिया है, तो मैं को, मैं कोशिश ऐसे कर रहा था कि चार प्लेयर लूँ जो बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकें। तो अगर आपको ये तीन प्लेयर कांस्टेंट रख के, मैं चाहूँगा कि आप चेंज करो, या तो ये दो तो कांस्टेंट रख के फिर आप अपनी टीम चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। मैं शायद ये तीन कांस्टेंट रख के चौथा प्लेयर चमीरा ले लूँ, या चौथा प्लेयर करुणा रत्न, या फिर बैटिंग से दसुन सनाका, वो चेंज करता रहूँगा। ये मेरा स्ट्रैटेजी होने वाला है। जनता का सिलेक्शन मैं आपको आपके सामने रख दे रहा हूँ। भुवनेश्वर है, भुवनेश्वर को मैं फर्स्ट बैटिंग में लेना, फर्स्ट बॉलिंग में फर्स्ट बॉलिंग में मैं लेना चाहूँगा, और दीपक चाहर भी ले रखा है काफ़ी लोगों ने, तो वो आप ले सकते हो। मैं एक स्पिन बॉलर्स के साथ ज़्यादा प्रेफर कर रहा हूँ। हाँ, पहला मैच है तो थोड़ी सी पेस भी होगी, धीरे धीरे ये स्पिन के लिए जाएगा, तो मोस्टली पहले मैच में क्या पता आपको पेस विकेट्स दिखें, लेकिन आप जैसे जैसे टूर्नामेंट में जाओगे आप स्पिन देखोगे डोमिनेट कर रहा है, और तब हम देखेंगे क्या होता है। टॉस के बाद काफ़ी कुछ चीज़ें चेंज हो सकती हैं, तो उसके लिए टेलीग्राम पे पहुंच जाना। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, बहुत ही जल्द, बहुत डिटेल में बताया। I hope आप वीडियो लाइक करके देखोगे, समझोगे और पूरे सीजन को इंडिया वर्सेस श्रीलंका को एंजॉय करोगे। All the best.